तो आज की क्लास शुरू करते हैं। हमने लास्ट क्लास में नया चैप्टर अपना शुरू किया था विच इज CURRENT ELECTRICITY, और हमने इस बारे में कुछ कुछ बातें की थी, जैसे कि चार्ज के फ्लो होने को हम करंट कहते हैं, हम अपना एजम्पशन लेते हैं कि एक पॉजिटिव चार्ज फ्लो होता है, ऐसी कुछ कुछ बातें हमने यहाँ पे करी थी। मिस्टर आदित्य, आदित्य शर्मा म्यूट कर ले। ओके, सो हम ये क्या बातें कर रहे थे कि चार्ज जो फ्लो होता है उस चार्ज के फ्लो होने के रेट को बोला जाता है करंट, और पॉजिटिव चार्ज के फ्लो को हमने बोला था कि वो डायरेक्शन कहलाएगी करंट की डायरेक्शन। हमने इस बारे में छोटी-छोटी बातें की थी कि ये स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है। उसके बाद हमने देखा कि कैसे इसका फ्लो होता है। एक्चुअली अंतर होता क्या है कि जब आप बैटरी कनेक्ट करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड वहां जनरेट होता है, वो चार्जेस पे फोर्स लगाता है, उस वजह से करंट फ्लो होता है। कितना फोर्स लगाता है, ये सारी बातें हमने करी। हमने देखा कि एक कंडक्टर में सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होता है, जब इलेक्ट्रोलाइट सिस्टम में सॉल्यूशन में आयंस की वजह से, तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आयंस की वजह से हो सकता है। उसके बाद हमने एक कंडक्टर की जब बात करी तो उस कंडक्टर में इलेक्ट्रिक फील्ड ई था, उसके अंदर हमने देखा कि कैसे बैटरी की वजह से उसको एनर्जी मिलती है और उस एनर्जी की वजह से ये इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं। तो एक्चुअली हमें जो बाहर एनर्जी मिलती है लाइट में या पंखे में, वो एनर्जी वही है जो इस इलेक्ट्रॉन को इस बैटरी से मिल रही है। ठीक है, फिर हमने देखा कि जब रूम टेम्परेचर पे कंडक्टर रखा होता है तब उसमें इलेक्ट्रॉन्स का क्या बिहेवियर होता है, और जैसे ही आप एक इलेक्ट्रिक फील्ड या आप एक पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी वहां कनेक्ट कर देते हैं तो उनके बिहेवियर में क्या चेंजेस आ जाते हैं। ये सारी बातें हमने देखी। हमने देखा कि रैंडम रूम टेम्परेचर पे थे तो रैंडम मोशन में थे because of thermal energy and with very high velocity. जब आपने वहां पे एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया या बैटरी लगाई, इलेक्ट्रिक फील्ड वहां जनरेट हुआ, उसकी वजह से इनके पास एक, एक ही डायरेक्शन में सारे के सारे मोशन होने लगे। रैंडम मोशन इनका अभी भी चल रहा था, लेकिन एक जो टोटल शिफ्ट था वो टुवर्ड्स द इलेक्ट्रिक फील्ड हमें यहाँ पॉजिटिव चार्ज का देखने मिला। तो उसे हमने बोला drift velocity. In this drift velocity we use to find the formula for current. Current I is equal to N E A V D. This is really important formula, इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं पहले। So I equal to N E A V D. यहाँ N क्या है? Number of free electrons per unit volume, E charge of one electron, A area of the cross section and VD is the drift velocity. हमें पता है I को dQ by dt भी लिख सकते हैं। और फिर हमने देखा कि कंडक्टर किसी भी शेप का हो ये फॉर्मूला वैलिड रहेगा, क्योंकि एरिया और VD ये दोनों मिलकर आपस में कंपनसेट कर लेंगे। तो यहाँ तक की सारी बातें हम अभी तक कर चुके थे। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि इस पे जो फोर्स लग रहा है उसकी वजह से क्या हो रहा है। हम इसमें एक रिलेशन निकालना चाह रहे हैं, बेसिकली हम ओम्स लॉ पे पहुंचना चाह रहे हैं। ठीक है, तो आज अपन शुरू करते हैं, इसी को थोड़ा सा कंटिन्यू करते हैं।
देखिए, तो यहाँ तक बात हो गई कि ये एक कंडक्टर अगर है, इस कंडक्टर में जो इलेक्ट्रॉन है, हम एक पॉजिटिव चार्ज मान के चल लेते हैं, उस पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स लगेगा इस डायरेक्शन में। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे ई है और इलेक्ट्रिक फील्ड किस वजह से आएगा, इस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से यहाँ पे आएगा। अगर इसकी लेंथ एल है तो हम जानते हैं electric field will be V by L, this is the electric field. और इसकी वजह से जो इस पे फोर्स लगेगा वो लगेगा क्यू ई, क्यू यहाँ पे ई के बराबर है तो E into E is the force, और इसकी वजह से जो इसका एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा E E by M. This is the acceleration of this electron in this direction. अब इसकी वजह से अगर मैं बात करता हूं कि यहां से यहां तक लेट्स से लैम्डा डिस्टेंस चलता है, ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां तक चलता है lambda distance with acceleration E E by M, तो उसको कितना टाइम लगने वाला है। दिस इज रेस्ट पोजीशन, यहाँ के ये फिर से रेस्ट पे आएगा, तो इसको कितना टाइम इसमें लगेगा अगर इस बात, बात, बात करें तो यहाँ पे दो टर्म्स आपके पास आती हैं, एक होता है lambda, lambda is mean free path, mean free path, and एक टाइम एक, अ, जो आपके पास प्रॉपर्टी आती है या एक वेरिएबल आता है tau, this tau is relaxation time. अब ये दोनों क्या है इस बारे में बात करते हैं थोड़ी सी, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। रिलैक्सेशन टाइम और मीन फ्री पाथ। देखो होता क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन अंदर मूव करना शुरू किया, यहाँ से यहाँ तक लेट्स से उसको जाना है, तो इस बीच में बहुत सारे यहाँ पे एटम्स हैं, बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। एक इलेक्ट्रॉन को अगर एक डिस्टेंस ट्रैवल करनी है तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पे बिल्कुल खुला रास्ता है कि चला जाएगा वहां से वहां तक आसानी से। लगातार कोलिजन्स होंगे, लगातार कोलिजन्स होंगे। कोलिजन किसके होंगे? इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का कोलिजन हो सकता है, इलेक्ट्रॉन उस एटम से जाके टकरा सकता है, उसके न्यूक्लियस से जाके टकरा सकता है। तो कोलिजन्स लगातार हो रहे हैं और ये कोलिजन लगातार चलते रहते हैं। हर इलेक्ट्रॉन हर जगह कोलिजन कर रहा है, लगातार आगे बढ़ रहा है, कोलाइड कर रहा है, रुका, कोलिजन हुआ, रुक गया। फिर क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फोर्स है लगातार लग रहा है, तो जैसे ही यहाँ आके टकराया, रुका, ये फोर्स ने फिर से इसको पुश किया, फिर से आगे बढ़ना शुरू किया, फिर टकराया, फिर रुका, फिर आगे बढ़ना शुरू हुआ, लगातार ये प्रोसेस यहाँ पे चल रहा है। तो ये जो लैम्डा होता है, इस लैम्डा को कहते हैं this mean free path is equal to the separation between two successive collisions. This is distance between two successive collisions. Distance between two successive collisions. एक बार यहाँ किसी से टकराया, यहाँ पे टकराया तो रेस्ट पे आ गया, लेकिन क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लगातार है, फिर से इस पे फोर्स लगेगा, फिर से चलना शुरू करेगा, यहाँ आके फिर किसी से टकराएगा, फिर इसका रेस्ट पे आ जाएगा। तो इन दोनों के बीच में, दो सक्सेसिव कोलिजन्स के बीच के जो डिस्टेंस है वो है लैम्डा, और इसको ट्रैवल करने में जो, जो टाइम लगता है उसे कहते हैं tau. This tau is relaxation time, कि दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच में जो ट्रैवल टाइम है इसका, this travel time is tau. This is relaxation time, time between two collisions.
तो अगर मैं ये टाउ निकालना चाहता हूँ तो आसानी से निकाला जा सकता है। कैसे? इनिशियल स्पीड जीरो है, एक्सेलरेशन मुझे पता है, डिस्टेंस ट्रैवल लैम्डा है, टाइम आराम से निकाल सकते हैं, s equal to U T plus half A T square. तो लगाते हैं, अपने पास है s is equal to U T plus half A T square, ये वाला मैं इक्वेशन यूज करूंगा यहाँ पे, ठीक है। S कितना ट्रैवल करना है, लैम्डा ट्रैवल करना है, इनिशियल स्पीड जीरो, हाफ ए कितना है, E, E by M, this is acceleration, और टाइम कितना है, टाउ स्क्वायर। तो यहाँ से आपको मिल गया एक तो रिलेशन ये टाउ लैम्डा का रिलेशन। दूसरा रिलेशन हमने पता है कि जो वेलोसिटी होती है वीडी, हमने क्या माना हुआ है, दिस वेलोसिटी इज दी, हमने कल अजम्पशन देखा था, देखो यहाँ पे मैं आपको फिर से बताता हूँ, हमने अजम्पशन क्या देखा था यहाँ पे कि ये सारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं बिल्कुल एक लाइन में जमे हुए हैं और सारे कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव कर रहे हैं, सब सेम वेलोसिटी के साथ मूव कर रहे हैं, वीडी के साथ मूव कर रहे हैं। तो अगर ऐसा है तो ये जो आपका टाइम और डिस्टेंस आपने यहाँ पे लिखा है लैम्डा और टी, इसको हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं, lambda by tau, this is also VD. हमने क्या अजम्पशन लिया कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक जब चल रहा है तो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चल रहा है वीडी के साथ, और डिस्टेंस ट्रैवल करना है लैम्डा, टाइम इसको लग रहा है टाउ, तो tau can be written as lambda by, या velocity can be written as distance by time. तो ये तो है इसकी एक्चुअल बात और ये है अपने अजम्पशन वाली बात। एक्चुअल बात को हमने देखा था कि भैया बहुत मुश्किल हो रहा था हमारे लिए यूज करना, तो हमने अजम्पशन लेके क्या बोल दिया था कि सारे सेम वेलोसिटी के साथ चल रहे हैं इस तरीके से। अब अपन इन दोनों को यूज करते हैं। यूज कैसे करेंगे, तो हमें पता है आई का फॉर्मूला आपने लिखा है N E A V D, ये आपने लिखा आई। अगर मैं यहाँ वैल्यूज पुट करता हूँ तो एन ई ए और वी डी, वी डी यहाँ से लिखता हूँ लैम्डा बाय टाउ, यहाँ से मैंने लिखा lambda by tau, and lambda, lambda ये रहा, दिस इज द लैम्डा, इसको यहाँ पुट करता हूँ अगेन, तो देखो क्या मिलेगा, N E A by tau, और लैम्डा के जगह पुट कर रहा हूँ अब मैं half E E by M tau square, ये मैंने यहाँ पुट कर दिया लैम्डा की जगह। तो अपने पास जो फाइनल एक्सप्रेशन बन के आता है क्या आता है, N E square into A into tau divided by two M into E, ये आपके पास एक्सप्रेशन आ गया फाइनली। एंड ई, ई को कितना लिखा हुआ है देखो यहाँ पे, electric field is equal to V by L, this is the electric field V by L. तो इसको मैं यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करता हूँ, तो यहाँ अपने को क्या मिल जाएगा, N E square A tau by two M into V by L, ये मिल गया आपको आई का फॉर्मूला। अब अगर ध्यान से देखें तो रिलेशन किसमें बन गया देखो, this is I and this is potential difference V.
This is I and this is potential difference V. इन दोनों का एक रिलेशन अपने को मिल गया और हम जानते हैं ओम्स लॉ कैसा बनता है, V equal to I R. तो बेसिकली यहाँ पे ये जो सारी चीज है ना, इनसे मिलके आप आर बना सकते हो। तो V is equal to I R, यहाँ से रिलेशन दिख रहा है। मैं इसको ऐसा लिखता हूँ, V को एक तरफ रखता हूँ, बाकी सबको उधर भेजता हूँ। तो यहाँ से आएगा two M L by N E square A tau into I, और ये जो पूरा क्वांटिटी है, this complete quantity is R, two M L by N E square A tau. This is the resistance जो हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ से आपके पास क्या फॉर्मूला बन गया, V is equal to R I. This is the Ohm's law जो आप जानते ही हो। V क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है, R क्या है, रेजिस्टेंस है। और रेजिस्टेंस किसी गिवन कंडक्टर के लिए कांस्टेंट होगा, मतलब V by I जो यहाँ पे आएगा वो V by I should be constant quantity, क्योंकि resistance for a given conductor is a constant quantity. यहाँ से आप देख सकते हैं मास, लेंथ, एन, ई, टाउ, ये सारी ये बातें हैं, और एक गिवन रेजिस्टेंस गिवन मटेरियल के लिए ये सारी बातें कांस्टेंट होती है। अच्छा, इसको थोड़ा सा और ठीक करके लिखते हैं। देखो इसको और कैसे लिखेंगे, तो आर को मैं लिख सकता हूँ यहाँ से two M by N E square tau into L by A, ऐसा लिख सकता हूँ। और यहाँ पे क्वांटिटीज देखो, एम, एम क्या था, mass of the electron, N क्या है, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो कि मटेरियल पे डिपेंड करेगा, E charge of the electron, tau relaxation time जो कि मटेरियल पे डिपेंड करेगा। तो ये सारी ऐसी चीजें हैं जो या तो कांस्टेंट है या मटेरियल पे डिपेंड कर रही है। तो ये पूरी चीज कहलाती है rho. This complete thing is rho, where rho is equal to 2m by N E square tau. And this rho is called resistivity. Resistivity of the conductor या resistor. Conductor बोल लो, resistor बोल लो, एक ही बात है। और ये आपके पास फॉर्मूला बनता आता है रेजिस्टेंस का, R equal to rho L by A. This is again an important formula जो आपको ध्यान रखना है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं। क्लियर है? तो यहाँ से हमने पूरे को यूज करके V equal to I R Ohm's law की बात करी और रेजिस्टेंस को डिफाइन किया कि रेजिस्टेंस कैसे दिखाया जाएगा। फिर से देख लेते हैं एक बार क्या किया। कंडक्टर था, कंडक्टर के हमने इस एक चार्ज को, जिसको हम पॉजिटिव चार्ज मान के चल रहे हैं, इस पॉजिटिव चार्ज का एक्सेलरेशन देखा। एक्सेलरेशन किस वजह से होगा? जब बैटरी कनेक्ट करी, अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हुआ V by L के बराबर। इस इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से इस पे फोर्स लगा E into E by mass करेंगे एक्सेलरेशन मिल जाएगा। हमने देखा कि दो कोलिजन्स के बीच में अगर इसको डिस्टेंस डेल्टा ट्रेवल करनी है, सॉरी लैम्डा ट्रेवल करनी है, और लैम्डा में जो टाइम लगता है वो टाउ लगता है, तो that can be written from this S equal to U T plus half T square इस तरीके से। और यही बात अजम्पशन से भी लिखी जा सकती है कि अगर वेलोसिटी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी वीडी है तो this is can, this can also be written as lambda by tau. इन दोनों को यूज करके हमने कल जो फॉर्मूला देखा था इक्वल टू एन ई वीडी, उसमें पुट किया। वीडी के जगह लैम्डा बाय टाउ पुट किया पहले, फिर लैम्डा के जगह ये पूरी क्वांटिटी पुट करी। यहाँ से हमें फाइनली जो एक्सप्रेशन मिलता है वो इस तरीके से मिलता है, वी और आई का एक रिलेशन।
And this relation will give us the value of R, resistance. ये आर जो आया ये किस किस पे डिपेंड किया, तो यहाँ से समझ में आया कि कुछ क्वांटिटीज ऐसी हैं जो मटेरियल पे डिपेंड कर रही हैं या कांस्टेंट है, उसे हमने बोला रो। और बात की आया एल और ए के बारे में, तो यहाँ से कुछ खास बातें हमारे पास सामने आती है। क्या क्या, जैसे रेजिस्टिविटी जो है वो depends only on material and temperature, depends only on material and temperature. Temperature पे क्यों? क्योंकि जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करोगे number of free electrons change हो जाएँगे, एन चेंज हो जाएगा, number of free electrons change हो जाएँगे तो एन चेंज हो जाएगा, रो चेंज हो जाएगा। और मटेरियल क्यों? क्योंकि ये टाउ एन ये सारी मटेरियल की प्रॉपर्टीज हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है मटेरियल पे या टेम्परेचर पे। जबकि आर देखो, आर रो पे भी कर रहा है, एल पे भी कर रहा है और ए पे भी कर रहा है। सो रो बेसिकली होगी मटेरियल की बात, मटेरियल पे डिपेंड कर रहा है। और किस पे डिपेंड कर रहा है? डायमेंशंस पे डिपेंड कर रहा है। लेंथ एंड एरिया क्या है? डायमेंशंस। इसकी शेप पे डिपेंड कर रहा है, लेंथ और एरिया जैसा होगा वैसे उसकी शेप बन जाएगी। और चौथी बात टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा। टेम्परेचर पे क्यों? क्योंकि रेजिस्टिविटी जो है वो टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, अगर ये चेंज होती है तो आर भी चेंज होगा। तो ये सारी बातें हैं जिस पे रेजिस्टेंस डिपेंड करता है। और एक बात यहाँ से समझ में आ रही है कि resistance does not depend on either V और आइदर आई। आपको यहाँ से लगेगा कि V equal to R I है, रेजिस्टेंस V पे भी डिपेंड करना चाहिए, आर पे भी, आई पे भी डिपेंड करना चाहिए। नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि ये वी और आई आपस में चेंज होते हैं। अगर आप वी को चेंज करोगे आई चेंज हो जाएगा, आई को चेंज करोगे वी चेंज हो जाएगा। एक पर्टिकुलर गिवन मटेरियल के लिए या एक पीस के लिए, एक ऑब्जेक्ट के लिए जो रेजिस्टेंस है वो कांस्टेंट है। आप जब बात करते हैं एक बल्ब की या एक पंखे की या एक ट्यूबलाइट की, वो रेजिस्टेंस डिपेंड करता है उनके मैन्युफैक्चरिंग पे, उनके अंदर कितना मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे कैसा रेजिस्टेंस उसमें बनाया गया है, बस वही वहाँ पे हमेशा रहेगा। आप किसको कितने वोल्टेज पे यूज कर रहे हो या आप उसमें कितना करंट प्रोड्यूस प्रोवाइड कर रहे हो, उस पे रेजिस्टेंस डिपेंड नहीं करेगा। Resistance only depend on these things, कौन सा मटेरियल है, कैसा शेप और डायमेंशन है और कितना उसका टेम्परेचर पे वो यूज हो रहा है। और टेम्परेचर स्पेसिफिकली मेंशन कर देगा जब आपसे पूछना होगा, अदरवाइज टेम्परेचर का रोल नहीं लेना है। तो ये सारी बातें हैं, हमने कैपेसिटर में भी ये बात करी थी। कैपेसिटर को पढ़ा था आपने epsilon naught A by D, C equal to epsilon naught A by D. वहाँ भी एरिया और distance between the plate, separation between the plates इसी पे डिपेंड करता था, ना कि क्यू और वी पे। सिमिलरली यहाँ भी है, ये वी और आई पे डिपेंड नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ उसके शेप और साइज पे डिपेंड करता है।
ठीक है, तो अब यहाँ से जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो अपने को ये देखना पड़ेगा कि जो रेजिस्टेंस है, जैसे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा दिया, यहाँ पे एक बैटरी लगा दी, मान लीजिए ऐसा, या एक जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ। तो अपन जब पोटेंशियल डिफरेंस लिखते हैं तो मैंने आपको बताया था कि पोटेंशियल डिफरेंस हम यहाँ पे तो जीरो और वी लिखेंगे, लेकिन जब वायर में चलते हो तो जीरो जीरो ही लिखते हो, सेम लिखते हो। जो यहाँ पे है वही पोटेंशियल यहाँ पे लिखते हो, जो यहाँ पे है वही पोटेंशियल यहाँ पे लिखोगे। क्यों ऐसा? क्योंकि वायर के अंदर हम रेजिस्टेंस मानते हैं जीरो। क्या मानते हैं हम कि कनेक्टिंग वायर्स जो है ना, कनेक्टिंग वायर्स, इनका जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा जीरो। ऐसा हम यहाँ पे कंसिडर करके चलते हैं। इन कनेक्टिंग वायर्स का कोई रेजिस्टेंस नहीं है। अगर यहाँ रेजिस्टेंस होता तो सोचो V equal to I R से यहाँ भी पोटेंशियल डिफरेंस आ जाता, लेकिन यहाँ रेजिस्टेंस जीरो है इसलिए पोटेंशियल डिफरेंस भी कितना है, जीरो है। तो ये हमारा एक अजम्पशन रहता है, हम पूरे में यही मान के चलने वाले हैं कि कनेक्टिंग वायर्स जो हैं उनका कोई भी रेजिस्टेंस हमें कंसिडर नहीं करना है। ठीक है, दूसरी बात, बैटरी अगर इस तरीके से आपको दे रखी है कि ये टेन वोल्ट बैटरी है लेट्स से, और यहाँ पे अगर आपको जीरो पॉइंट दे रखा है तो आप यहाँ आसानी से लिख सकते हैं कि this will be ten potential, क्योंकि आप लोअर से हायर की तरफ आए तो डिफरेंस यहाँ से जीरो से टेन में टेन का होना चाहिए क्योंकि बैटरी यहाँ पे लगी हुई है। बट यही टेन वोल्ट का अगर यहाँ पे है और इधर पॉइंट लिखा हुआ है लेट्स से टू, तो अब यहाँ पे आप कितना लिखेंगे बोलना जरा, इस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल लिखूं मैं, बोलो इस पॉइंट पे कितना पोटेंशियल लिखूं? यहाँ जीरो था तो यहाँ टेन लिखा, यहाँ टू है तो यहाँ कितना लिखूंगा?
जीरो।
जीरो लिखेगा। जीरो क्यों?
Sir twelve.
ट्वेल्व, और क्या, ऑब्वियसली बात है ट्वेल्व। क्यों? क्योंकि भैया पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो बैटरी का काम है, ये बैटरी का काम है कि पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन रखती है। तो ये टेन वोल्ट इन दो पॉइंट्स के बीच में होना ही चाहिए, टेन वोल्ट का डिफरेंस। यहाँ अगर टू है तो यहाँ ट्वेल्व आएगा, यहाँ जीरो था तो यहाँ टेन आया। सिमिलरली अगर यहाँ पे होता माइनस टू तो कितना आता अब, तो यहाँ पे कितना आता,
Four
कितना आता?
twelve minus twelve.
ट्वेल्व नहीं, नहीं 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 नहीं, माइनस ट्वेल्व कैसे आ सकता है सोचो। ये लोअर पोटेंशियल, ये हायर पोटेंशियल, और नेगेटिव में जब आप नीचे की तरफ जाते हो तो आप वैल्यूज डिक्रीज करते हो, तो माइनस तो नहीं आएगा। क्या लिखना पड़ेगा इधर? एट। क्या आएगा? एट, क्योंकि ये हायर पोटेंशियल है, दिस इज हायर पोटेंशियल, तो इधर जो वैल्यू है वो बड़ी आनी चाहिए इससे। तो minus twelve is less than minus two, इस बात का ध्यान रखो। तो यहाँ माइनस ट्वेल्व नहीं आएगा, यहाँ आएगा एट। ठीक है, हायर पोटेंशियल, तो यहाँ एट आप लिखेंगे।
Yes sir.
चलिए, तो ये कुछ कुछ बातें हैं जो अपन यूज करते हैं।
हाँ क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है। अब रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आपने देख लिया, R equal to rho L by A. उससे रिलेटेड एक दो बातें और हैं, वो भी नोट कर लेते हैं। R is equal to rho L by A में ये जो एल है ये क्या है? This is L is length along the flow of current, length along the flow of current. पहली बात तो ये ध्यान रखनी है कि एल क्या है, along the current flow direction में आपको लेंथ कंसिडर करनी है। And A is area normal to the flow of current, normal to the flow of current. ये दो बातें अपने को यहाँ पे ध्यान रखनी है कि रो एल बाई ए फॉर्मूला तो पता है, लेकिन ये एल जो है in the direction of current है एंड ये ए जो है ये परपेंडिकुलर टू करंट है। ये दो बातें अपने को ध्यान रखनी है। तो ध्यान क्यों रखनी है वो भी अभी आगे समझ में आ जाएगा। अब ये जो आपने रेजिस्टिविटी यहाँ पे लिखी थी, इस रेजिस्टिविटी के बारे में अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए इसकी यूनिट क्या है या रेजिस्टेंस की यूनिट क्या है, तो रेजिस्टेंस की यूनिट हम जानते हैं होती है ओम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओम। अगर यहाँ से रेजिस्टिविटी की यूनिट पूछा जाए तो आप लिख सकते हैं, देखिए ये हो गया ohm, this is metre square, this is metre, इन दोनों को इधर लेके जाएँगे तो आएगा क्या आपके पास ओम मीटर। तो इसकी जो यूनिट हो जाएगी वो आ जाएगी ohm metre. This is the unit of resistivity, ohm metre. ठीक है, इसके अलावा आ, कुछ टर्म्स आती हैं, जैसे कंडक्टेंस एक टर्म आती है, कंडक्टेंस। कंडक्टेंस जो होता है वो वन बाय रेजिस्टेंस होता है बेसिकली, और कुछ नहीं, वन बाय रेजिस्टेंस। तो कंडक्टेंस की जो यूनिट लिखी जाती है वो क्या लिखी जाएगी, ये हो जाएगी वन बाई ओम, या इसको लिख सकते हो ओम इनवर्स, ओम इनवर्स, या इसको महो भी लिख देते हैं, उल्टा करके लिख देते हैं महो, ओम को एम एच ओ कर दिया, तो दिस इज बेसिकली कंडक्टेंस। तो कभी-कभी ये हो जाता है। ऐसे रेजिस्टिविटी का उल्टा होता है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी ये होता है वन बाय रेजिस्टिविटी, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, one by ohm into metre, ऐसा इसका हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ कुछ बातें आती हैं जो अपन यहाँ पे लिखते हैं। ओके, अब अपन बात करते हैं कुछ एलिमेंट्स के बारे में या कुछ ऑब्जेक्ट्स के बारे में जिनका रेजिस्टेंस अपने को कैलकुलेट करना है। जैसे जो उस दिन सुमित पूछ रहा था कि अलग-अलग शेप के अगर अपन बात करें तो कैसे रेजिस्टेंस निकालेंगे। तो पहला मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, एक क्यूब का example. First example is of a cube.
इस तरीके का क्यूब है यहाँ पे। ओके, अब इस केस में अगर आपको क्यूबॉइड ले लेते हैं, चलो तो अपने पास आसान रहेगा। क्यूबॉइड में क्या है कि ये जो लेंथ है, this length, uh, this length is B and this vertical length is C. ऐसे तीन लेंथ है, क्यूबॉइड अपन ने एक ले लिया है, ए बी सी का यहाँ पे है। अब इस केस में दो बार आपसे पूछा गया रेजिस्टेंसेस का, एक बार तब जब करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, इधर से आया यहाँ पे और यहाँ से बाहर निकला, एक तो करंट की डायरेक्शन है ये, this is first case I one. दूसरा केस में आपको पूछा गया तब जब करंट की डायरेक्शन अपन थोड़ी सी डिफरेंट मान लेते हैं, यहाँ पे करंट लेट से ऐसे फ्लो कर रहा है, ऊपर से आया और इधर से फाइनली बाहर निकला ऐसे। ये दो आपको करंट की डायरेक्शंस दे रखी है, इनसे पूछा गया कि बताइए आर वन और आर टू आप कितना कितना लिखेंगे, आर वन क्या लिखेंगे, आर टू क्या लिखेंगे। तो अगर ये एक ही ऑब्जेक्ट है, इस एक ही ऑब्जेक्ट के केस में मैंने आपको बताया कि हमें क्या ध्यान रखना है, rho L by A is the formula, है ना, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है R is equal to rho L by A. लेकिन यहाँ पे ये एल, एल क्या है, in the direction of current, in the direction of current, और ए क्या है, perpendicular to the direction of current. इन दो बातों को अपने को ध्यान रखना रखते हुए यहाँ पे ये सॉल्व करना है। तो अगर मैं पहली बात करूँ आर वन की, तो आर वन हो जाएगा रो, रो इज मटीरियल, ये पूरा ऑब्जेक्ट एक ही मटेरियल से बना हुआ है, रो दोनों केसेस में सेम रहने वाला है, उस पर कोई चेंजेस नहीं है। एल बाई ए, लेंथ की अगर बात करूँ तो फर्स्ट केस में जब करंट इधर से इधर फ्लो कर रहा है तो लेंथ कौन सी लूँगा मैं, दिस इज द लेंथ जिसमें करंट फ्लो किया along the, uh, length, along the direction of the current. तो यहाँ से यहाँ तक is the length and this length is given by A. तो यहाँ जो आप लेंथ कंसिडर करोगे वो आएगी ए बाई एरिया। एरिया कौन सा, area is perpendicular to the flow of current. Current ये है, इसके perpendicular area, this is the area, या अब ये वाला एरिया लीजिए, दिस इज द एरिया, और ये एरिया कितना हो जाएगा, so this length is B and this height is C, this length is B, this height is C, so area will be B into C. तो ये आपके पास आ जाएगा इसका resistance R equal to rho A by C. And similarly जब आर टू आप लिखेंगे, आर टू के केस में करंट डायरेक्शन ये है फ्लो होने की, this is the direction of flow of current, तो टोटल लेंथ जिसमें करंट फ्लो हुआ है वो ये लेंथ है, this is the length C जिसमें करंट फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पे आप जो लिखेंगे तो रो सी बाय ए बी ये आप लिखेंगे यहाँ पे। ऑब्वियसली एरिया अपने को ये लेना है, परपेंडिकुलर एरिया, ये या फिर ये, तो ये लेंथ ए है, ये लेंथ बी है, area will be A into B, तो ये आपके पास आ जाएगा। तो ध्यान क्या रखना है, ये चीज ध्यान रखनी है। आपसे एक ही ऑब्जेक्ट में अलग-अलग तरीके से रेजिस्टेंस पूछे जा सकते हैं, तो ये आपका आंसर मिल जाएगा आपको। ठीक है, एक क्वेश्चन और करो उस पर देखो, क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन एक ऐसा कि आपको सिलेंड्रिकल दे, हाँ, एक, आ, सिस्टम दे रखा है।
ऐसा एक सिलेंड्रिकल सिस्टम दे रखा है, ठीक है। एक हॉलो सिस्टम है, सिलेंड्रिकल है, अंदर की रेडियस आपकी जो है वो आर वन है, बाहर की रेडियस आपकी are to है, मटेरियल यहाँ यहाँ पे है, here is the material, okay. आपसे पूछा गया कि जो करंट अगर चल रहा है, अगर करंट इस डायरेक्शन में है, this is the flow of the current in this direction I, obviously कैसा होगा, ये पूरी पेरीफेरी के इसके अलोंग करंट जा रहा होगा इसमें ना, यहाँ से हर तरफ के करंट अंदर इस तरफ इस तरीके से जा रहा है यहाँ पे। तो करंट जो पूरी इस पे चल रहा है, आई के अलोंग करंट है और इसकी लेंथ आपको दे रखी है लेट्स से एल। तो आपसे पूछा गया कि बताइए इसका रेजिस्टेंस कितना लिखेंगे, and rho is the resistivity of the material. तो यहाँ पे आप मुझे बताइए लेंथ में कितने लूं, आर लिखने के लिए फॉर्मूला अपने को पता है रो एल बाई ए। तो यहाँ पे आर कितना लिखूं, रो एल, लेंथ कितनी लूंगा, along the direction of the current, along the direction of the current is the same length, this one which is L, ठीक है। तो यहाँ ले लिया L by A. Area कौन सा लेना है मुझे वो तो जल्दी बताइए, कौन सा एरिया लूं, कितना एरिया यहाँ पे लिया जाएगा, perpendicular to the direction of flow of current. मुझे ये क्रॉस सेक्शन एरिया बेसिकली चाहिए, ये क्रॉस सेक्शन एरिया मुझे चाहिए, बीच का हॉलो हटा के जो एरिया बचता है वो मुझे एरिया चाहिए। तो कितना आएगा वो एरिया, इसको ऐसा बना,
Pi r two square minus pi r one square.
ठीक है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल ऐसा ही आएगा। तो ये आपके पास एरिया चाहिए आपको, this is the area needed. अंदर का पाई आर वन स्क्वायर, बाहर का पाई are to square, दोनों का difference, so pi R two square minus R one square, this is the resistance here, ये आपका रेजिस्टेंस आ जाएगा। लेकिन इसी में, इसी क्वेश्चन को अगर मैं इस तरीके से आपको बताता, पूछता, इसी को मैं कॉपी कर रहा हूँ और इसको नए तरीके से पूछता हूँ यहाँ पे। इस बार जो आपको करंट की डायरेक्शन दी है वो ऐसे ना देके करंट की डायरेक्शन आपको दे दी ऐसी, this is the direction of the current, ऐसे अंदर आ रहा है वो और फिर यहाँ से फाइनली बाहर जा रहा है, ऐसा ही करंट आपको यहाँ पे दे रखा है। अब आपसे पूछा गया बताइए इसका रेजिस्टेंस कितना होगा। क्लियर है, अपर हाफ से करंट आ रहा है, लोअर हाफ से करंट बाहर जा रहा है। इस केस में पूछा, बताया, आ, पूछा गया कि बताइए रेजिस्टेंस कितना लिखेंगे। अब बताओ कितना रेजिस्टेंस लिखोगे,
Pi r two square minus r one square into h.
And what is H,
Length of the cylinder.
Okay अब यहाँ पे ना थोड़ा सोचने की बात है। देखो कैसे। सोचना ही पड़ेगा कि आपने जो फॉर्मूला लिखा था, वो फॉर्मूला लिखा था R equal to rho L by A ये लिखा। अब यहाँ पे ध्यान से देखें अगर तो जो पूरा करंट चल रहा है, वो पेरीफेरी के अंदर है, ऐसे ऐसे पूरा करंट है इसके अंदर, ऐसे ऐसे पूरा करंट है। ठीक है? अगर ऐसा है तो आप इसको ऐसा मान लो कि जस्ट मिनट इसको मैं थोड़ा सा चेंज करके बता देता हूँ आपको। करंट बेसिकली यहाँ से इस बीच वाले तक चल रहा है, ऐसा ये करंट है। दो टर्मिनल्स यहाँ पे हैं और ऐसा ये करंट फ्लो हो रहा है। हो क्या रहा है कि पेरीफेरी से अंदर की तरफ़ ही आ रहा है करंट, दोनों तरफ़ से अंदर आ रहा है और बीच में आपको मिल रहा है। क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ये सिलेंडर है, सिलेंडर के केस में आपने एक टर्मिनल कनेक्ट किया बाहर पेरीफेरी पे, एक टर्मिनल कनेक्ट किया अंदर वाली सरफेस पे, एक बाहर के सरफेस पे लगा रखा है, एक अंदर के सरफेस पे लगा रखा है। ये पूरा मेटल है तो करंट पूरे में फ्लो हो जाएगा। अब आपसे पूछा गया कि इसका रेजिस्टेंस कितना लिखा जाए। बेसिकली आप ऐसा समझ सकते हैं कि यहाँ जो बैटरी कनेक्टेड है वो बैटरी ऐसी कनेक्टेड है यहाँ पे, this is the battery connected here. एक अंदर वाले पॉइंट पे कनेक्ट कर दिया, एक बाहर वाले पॉइंट पे, एक यहाँ पे टर्मिनल कनेक्ट कर दिया, एक यहाँ पे टर्मिनल कनेक्ट कर दिया। अब आपसे पूछा गया बताइए इसका रेजिस्टेंस कितना लिखेंगे आप। तो जो करंट फ्लो होगा वो पूरी पेरीफेरी से बाहर से अंदर की तरफ़ आ रहा है, ऐसा इसमें करंट आएगा। अब बताओ, तो यहाँ पे ना एक चेंज आ जाएगा। वो चेंज क्या आ जाएगा कि अगर मैं इसको साइड व्यू में देखूँ, मैं अगर इधर से इसको देखता हूँ तो इधर से देखूँगा तो ऐसा ही दिख रहा है मुझे, है ना, ऐसा दिख रहा है कि अंदर होलो है, बाहर वाला है सॉलिड है, इस तरीके से मुझे दिख पा रहे हैं। इस केस में अगर आप देखो ध्यान से तो रेजिस्ट करंट यहाँ से अंदर आ रहा है और यहाँ फाइनली ये टर्मिनल कनेक्टेड है एक और, इस तरीके से बाहर आ रहा है। अगर ऐसा है तो क्या मिलेगा, आप बात करते हैं अलोंग द लेंथ, एल होता है अलोंग द करंट की डायरेक्शन, तो एल को आप ले सकते हैं ये R two minus R one, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, this is L R two minus R one. लेकिन area, area is perpendicular to the direction of flow current, तो एरिया आप अगर इसके परपेंडिकुलर देखना चाहते हैं तो दिस इज द एरिया जो आपको यहाँ पे मिल रहा है, ये एरिया आपको मिलेगा। और जैसे जैसे आप अंदर की तरफ आएँगे वैसे वैसे एरिया कम होता जाएगा, क्योंकि अगर आप यहाँ ये एरिया देखो तो दिस इज द एरिया, आप और अंदर आओगे तो रेडियस कम हो जाएगी, एरिया और छोटा हो जाएगा, आप और अंदर आओगे रेडियस और कम हो गई, एरिया और छोटा हो गया। तो यस, ये वेरिएबल एरिया के साथ यहाँ पे हो रहा है। तो जब वेरिएबल के केस में आते हैं तो हमें क्या करना होता है, हम लेते हैं यहाँ पे एलिमेंट। तो हम यहाँ पे एक एलिमेंट लेंगे, यहाँ से ले लेते हैं, लेट्स से एक्स पे जाके एक dx का यहाँ पे मैं एलिमेंट लेता हूँ। इस dx एलिमेंट के लिए मैं बात करूँगा कि कितना रेजिस्टेंस है और उस रेजिस्टेंस को अपन फिर करेंगे इंटीग्रेट। ये आपने एक एलिमेंट लिया dx विड्थ का, dx और इसके लिए जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस है dr, small resistance is dr। अब मुझे बात करनी है कि इसके लिए क्या होने वाला है। अब अगर ध्यान से देखें तो क्या मिल रहा है, देखो ये जो रेजिस्टेंस लिखा जाएगा dr rho L dx, length कितनी है इसकी, थिकनेस कितनी है dx, सॉरी इसकी थिकनेस कितनी है dx। तो जो करंट आ रहा है वो इतने थिकनेस से जा रहा है, इतनी thickness is dx thickness by area. Area इस पूरे का अपने को लिखना है and this is a sheet, ये बात अपने को ध्यान रखनी पड़ेगी। This is your sheet. Sheet कैसे, ये जो एलिमेंट आपने लिया है ये इस पूरे में यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है। दिस इज द एलिमेंट जो इसकी पूरी पेरिफेरी पे ऐसा है एलिमेंट। बेसिकली आप एक सिलेंडर मान सकते हैं, this is a cylinder of thickness dx। इस सिलेंडर को अगर मैं एक तरफ से काटूं और इसको ओपन करूं तो ये एक ऐसा पूरा शीट बन जाएगा। सिलेंडर को अगर काट के ओपन करता हूं तो ये ऐसी पूरी शीट है जहां पे ये लेंथ तो है इसकी L and this is the two pi x। इसकी एक छोटी सी थिकनेस भी है dx, लेकिन वो नेग्लिजिबल है। तो this is the area of the sheet, two pi x into L। अब अपन लिख सकते हैं इसका resistance two pi x into L। अब इसको अपने को इंटीग्रेट करना होगा। तो इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक, x जो वेरी कर रहा है वो r1 से r2 तक वेरी कर रहा है, तो ये इसकी लिमिट लगेगी। तो resistance will be integral r1 to r2 rho dx by 2 pi x L। This will be your answer. Integration आसान है, सारी चीजें कांस्टेंट है, बाहर आ जाएंगी। तो रो बाहर आ गया, 2 पाई एल बाहर आ गया, integral of dx by x, basically 1 by x का इंटीग्रेशन करना है, 1 बाई एक्स का इंटीग्रेशन होता है ln x, तो यहाँ से आंसर आएगा rho by 2 pi L ln of r2 by r1। जब आप लिमिट पुट करेंगे x में तो r2 by r1 ये आपको मिलेगा। तो ये आपका आंसर आएगा for the resistance of this cylinder. तो यस, ऐसे क्वेश्चन देखो नीट में क्वेश्चन नहीं पूछेगा, 100% गारंटी श्योर है कि नीट में क्वेश्चन ये नहीं आने वाला है। जेई में क्वेश्चन बनता है, बिल्कुल पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपके ये कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए कि कॉन्सेप्ट क्या है कि हमें जब भी लेंथ लेनी है तो length along the direction of current लेनी है। अब यहाँ पे आप लेंथ तो ले लेंगे R two minus R one, लेकिन एरिया, एरिया कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है क्योंकि यहाँ का जो एक थिकनेस है उसकी रेडियस अलग है, यहाँ के थिकनेस की रेडियस इंक्रीज है, यहाँ के रेडियस और इंक्रीज है, एरिया हर समय चेंज हो रहा है, तो हमें एक एलिमेंट लेके यहाँ पे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो ये आपका आंसर आएगा फाइनली फॉर दिस क्वेश्चन। चमक रहा है, चमक रहा है कि नहीं?
सर सेंटर
नियति क्या बोली, कुछ समझ में नहीं आया।
होगा।
नहीं, तेरी आवाज कट रही है बहुत।
रुक, तू मैसेज कर दे, मैं देखता हूँ क्या कहना चाह रही है। ओके, एक क्वेश्चन और देखते हैं। क्वेश्चन है बेस्ड ऑन फ्रस्ट्रम। फ्रस्टम क्या होता है ये? फ्रस्टम एक ऐसी शेप है, इधर है एक, यहाँ पे है एक, ऐसा शेप है। इस शेप के लिए आपसे पूछा गया रेजिस्टेंस बताइए जब करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। This is the flow of the current. Okay, यहाँ पे आपको क्या क्या दे रखा है इस बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ दिस रेडियस, इस यहाँ जो रेडियस है this radius is A and यहाँ जो रेडियस है दिस रेडियस इज बी। ये आपको दो चीजें दे रखी हैं, रेडियस ए एंड बी, और ये जो लेंथ दे रखी है टोटल लेंथ इज एल। इस केस में आपसे पूछा गया कि बताइए यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना होगा, रेजिस्टेंस ऑफ दिस फ्रस्टम आपको रो यहाँ पे दे रखा है। तो फिर से क्या करना है अपने को, R equal to rho L by A, ये तो अपने को क्लियर है। जिस डायरेक्शन में करंट इस डायरेक्शन में है इसी डायरेक्शन की लेंथ, तो एल तो क्लियर है, लेकिन area perpendicular to the current, आप अगर यहाँ एरिया लेते हो तो कुछ और मिलेगा, यहाँ एरिया लेते हो तो कुछ और मिलेगा, और यहाँ एरिया लेते हो तो कुछ और मिलने वाला है। मतलब आप सीधा सीधा एक एरिया नहीं बोल सकते, आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। चलिए इंटीग्रेशन करते हैं। तो इंटीग्रेशन के केस में हम जानते हैं क्या करना पड़ेगा। यहाँ से चलते हैं एक डिस्टेंस पे, एक्स पे जाके एक dx का मैं यहाँ पे एलिमेंट लेता हूँ, दिस dx एलिमेंट, और ये एलिमेंट कैसा होगा, डिस्क होगी एक, दिस इज अ डिस्क, क्योंकि ये फ्रस्टम है, तो यहाँ भी एक ऐसा सर्कल बन रहा होगा, एक ऐसा सर्कल बन रहा होगा, इन दोनों के बीच की एक डिस्क बना रखी है अपन ने। So this is the disc element, disc यहाँ पे बन रही है, ठीक है। इस डिस्क की जो रेडियस है वो रेडियस कितनी होगी, तो यहाँ से यहाँ तक is the height, this is the radius of the disc, और ये अपने को कैलकुलेट करनी है कि कितनी है, ठीक है। एक बात तो ये आ गई। अब अगर मैं इसका लिखता हूँ यहाँ पे रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस किस तरीके से लिखेंगे, dr for this disc can be given as rho L, thickness is dx, इतने में करंट पास हो रहा है, this is the thickness dx, by area, area is pi r square, pi r square, ये आपके पास आ गया। अब यहाँ पे ये r अपने को देखना पड़ेगा कि r कितना है। R निकालने का आसान सा तरीका देखो, अगर मैं इसको देखता हूँ फ्रस्ट्रम को, तो फ्रस्ट्रम का ये कुछ सिरा है जहाँ पे ये लेंथ है a, ये अपने को r चाहिए और ये है b, ठीक है, ऐसा कुछ कुछ यहाँ बन रहा है। अगर ध्यान से देखें तो ये लेंथ है x और ये टोटल लेंथ है l, क्योंकि ये बिल्कुल लीनियरली यहाँ से यहाँ तक वेरी कर रहा है, एक जैसा स्लोप है इसका, लीनियरली यहाँ से यहाँ तक वेरी कर रहा है। तो A से B तक अगर L लेंथ का डिफरेंस था तो ए से आर तक एक्स लेंथ का डिफरेंस है तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो डिफरेंस का जो रेशियो है ये बराबर होना चाहिए, क्योंकि ये जो एंगल है if this angle theta we consider तो ये एंगल जो बन रहा है ये इस पूरे के लिए बराबर बन रहा है। देखिए इस पूरे में ट्रायंगल में हर पॉइंट के लिए एंगल इक्वल है। अगर एंगल इक्वल है तो आप यहाँ से ये वाला डिफरेंस देखो या आप यहाँ से ये वाला डिफरेंस देखो, बराबर मिलना चाहिए। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं इसको क्या, r minus a by x is equal to b minus a by L. यहाँ से यहाँ तक में कितना डिफरेंस आया वो देख लिया बाई लेंथ इसकी, और सिमिलरली यहाँ से यहाँ तक में कितना डिफरेंस आया वो देख लिया बाई ये वाली लेंथ। यहाँ से आपको मिलेगा r। So r will be a plus b minus a by L minus x, या a plus b minus a by L into x into x, ये आ जाएगा आपके पास r। This is the r. अब ये आर मिल गया, इसको यहाँ पुट करो और अपना इंटीग्रेट करके आंसर बताओ। तो बेसिकली पुट जब करेंगे तो डी आर आपको मिल रहा है यहाँ से रो, अच्छा अब अपने पास ये एक्स में आ चुका है तो ठीक है, rho d x divided by pi r square, r square मतलब a plus b minus a by L into x का होल स्क्वायर।